दोस्तो बच्पन से हमें एही सिखाए जाते हैं कि आच्छे काम करने के लिए एडूकेशन बहुत ही जुरूरी होता है और लाइफ में जीने के लिए हम लोगों को बहुत सरे काम करना पड़ता है चाहे हो काम कितना भी कठिन क्यों न हो ऐसे दुनिया में बहुत सारे काम यानिकी नौक्रिया मौचुद है इन मेंसे कुछा इसे अजीब काम भी है जो सुनकर आप सथ यकीन नहीं करेंगे नौर्मल जब्स की तुलना में इन सब नौक्री में ज़ादा पैसे आप कमा सकते हैं इसमें से कुछ काम तो बहुत ही आसान होते हैं जो कोई भी कर सकते हैं तो चलिए जान लेते ऐसे ही कुछ अजीब नौक्रियों की बारे में दोस्तों वीडियो को अन तक जुरू देखना वीडियो देखने से पहले अगर आवाने चैनल में नए है तो इसे सब्सक्राइब जुरू कर दिना क्योंकि ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो में लाता रहता हूँ नमबर ओन प्रोफेसिनल स्लीपर फिनलेंड की होटेल्स में अपने होटेल की बेट की कॉमफोर्णेस को परक्षने के लिए एक प्रोफेसिनल स्लीपर को हायर के जाते हैं वो हर राथ होटेल की अलग अलग बिस्तर में सोते हैं और कौंसबेट कितना कॉमफोर्ट है उसके उपर एक सार्वे करते हैं आप सोच सकते हैं कि यह कितना आसान काम है दुनिया की सबसे आरामना कामसाद यही है और हाँ इस काम के लिए उनको अच्छे सालारी भी मिलते हैं इस काम के लिए उन्हें हर में इनकरी 5000 डॉलार पी सालारी मिलते हैं कि आप जानते हैं दुनिया की सबसे आसान नौकरी कौन सा है इस काम के लिए आपको पूरे दिन बैट कर टी भी देखना पड़ेगा जिसके लिए आपको मोटी राकम भी मिलेगा आप सुनके साथ थोड़ा सा हैरान हो जाओगे लेकिन नेट्फिक्स के करमचारी के लिए ये सपना नहीं हकीकत है नेट्फिक्स ने अपने मोवीज और सीडिस को रिलेज करने से पहले ओ कितना अट्राक्टिव है और लोग के लिए कितना माईने राखते हैं यही सब चेक करने के लिए आदमी को उस काम में राखते हैं उसका काम यह है कि हर सो देखने की बाद उसको अपने experience की उपर एक report देना होता है और इस काम के लिए उसे हर महिने एक से देड़ हज़ार डॉलर की सलानी मिलते है ये कम जितना मज़ेदार है उतना ही खतरनाग भी है सापो की जहर बहुत सारे कामों में आते हैं लेकिन सबसे जरूरी इनकी जहर से एंटी भेना बना जाते हैं जिसे करण हर साल बहुत सारे सापों को पाला जाता है स्नेक मिलकर्स की काम होते हैं सापों की जहर को निकलना ये काम में थोड़ा सा भी गलती मौत का करण बन सकते हैं इस काम के लिए उन लोग को हर साल 60,000 डॉलार की सालरी मिलते हैं नमबर फूर रेंटल बॉइफरेंट जापान की टोकियो में भाड़े की बॉइफरेंट में मिलते हैं अगर आप लेटकी है और आपके पास बहुत सारे पैसा है तो बॉइफरेंट डोड़ना आपके लिए बहुत ही आसान है बॉइफरेंट करेंट उनका परस्वाड़ी के उपर डिपेंट करते हैं और इसका मिनिमम चार्च हर दिन 50 डॉलर लेकिन जापान में भी तक रेंटल गर्ल्फरेंट की सुविता उफलब नहीं है इस जोब में गाड़ी का ध्यान रखना पड़ता है जिसके लिए पैसा भी मिलते हैं अगर आपके पास महंगे कार है और आप कोश्टारीक में रहते हैं तो आपको कार सीटा जुरू रखना चाहिए नहीं तो किसी भी पर लब की गाड़ी चोरी हो सकते हैं इस काम के लिए कार्षीटार को एक सी 10 डिलर की सलरय मिलते हैं एक कमसूने में बहुत ही गंदा लगते हैं लेगिन इस काम के लिए बहुत ज़ादा पैसा मेलते है इस काम में घोरे को अक आठिफिच्यल वैजारिने के साथ संभुग कराए जाते हैं और उनकी स्पार्म कालेट की जाते हैं इस काम के लिए औरकर्स को 200-300 लोलर की सालरी मिलते हैं नमबर 7 पेट फूट टेस्टर इसका मतलब है कि एनिमेल के फूट को बनने की बाद उसकी स्वाद लेना इस काम के लिए आपको एक सचे एनिमेल लावर होने की जूरूरत है इस प्रकार की एनिमेल फूट में हड्डिया, मास, बिस्कुट जैसे बहुत सारे भाराटीस मौझूद है पेट फूट टेस्टर को टेस्ट के बाद उनके एक्सपिरेंस की उपर एक रिपोर्ट देना होता है कि ओ जनवर के लिए कितना स्वादिष्ट हो सकते है इस काम के लिए उसे हर सल 35,000 डॉलार की सालारी मिलते है नमबर एट, चीकेन सिक्सर नाम जैसा भी हो लेकिन इस काम में मज़ेदार कुछ भी नहीं है चीकेन सिक्सर की काम होता है छोड़े-छोड़े चीक्स मेल है या फिर फिमेली पता लागाना जो की आसान काम बिलकुल भी नहीं है जिससे कारण इन लोग को बहुत सारे महनत करना पड़ता है हाला कि उन्हें इस काम के लिए हर साल 10,000 डॉलार की सालारी मिलते है दूसरे लोगों के काम में नाग पूचने बाला इसाथ ये काम कर सकते हैं क्योंकि इस जॉब में काम कुछ ऐसा ही है दियोडरंट टेस्टर की काम होते हैं दूसरों की आर्म पीट यानि की जंक पर अपने नाग खुचा के गंध लेना ताकि उस गंध को छुपाने के लिए उस सही दियोडरंट की स्तेमाल कर सके इस काम के लिए डियोरोरेंट टेश्टर को साल वर पचास हदार डोलार की सालरी मिलते हैं नमबर टीन सुईमार्स लाइब सेफर बड़े बड़े इभेडियर की ओलिम्पीगे फिर काउनल गेम्स में आप देखेंगे सुईमिंग इबेंट की टाइम कुछ लोग स्टैंड पर बैठ रहते हैं उन लोग की काम यह है कि सुईमिंग के टाइम किसी भी सुईमार मुसिवत में बढ़ जाए तो उसे बचाना इससे गरण इन लोग को सालरी भी मिलते हैं लेकिन आज तक किसी ने इन लोग को किसी भी सुईमार्स की जान बचाते हुए नहीं देखा क्योंकि ओलिम्पिक्स में हिस्सा लेने वाले सुईमार इतनी सी पानी में क्या मुस्विद में पढ़ सकते हैं अगर आपने देखा है तो कमेंट करके जुरूर बतना फिर भी इन लोग को इस काम के लिए साल बर 40,000 डॉलर की सलरी मिलते हैं नमबर 11 पेड गेस्ट भारत में अकसर साधियों में आपको बीन बुलाय मेहमान नजर आही जाते हैं इसलिए आपर इस काम की डीमांड नहीं है लेकिन जापान में कैसरे लोग ऐसे पार्ट ताइम जॉब करते हैं उन लोगो पैसे देकर साधियों में गेस्ट की रूप में बुलाय जाते हैं दरसल जापान की लोग बहुत ही ज्यादा बीजी रहते हैं क्योंकि यह लोगों को जदा छुट्टिया नहीं मिलते नमर 12 वाटा स्लाइड टेस्टर आप अपने जीवन में कभी न कभी वाटार पार्क तो जुरूर गये होंगे यहां पर बड़े-बड़े स्लाइड से नीची आने में बहुत मज़ा आते हैं हम पैसे देकर ऐसे मज़ा ले सकते हैं लेकिन इस दुनिया में ऐसे भी कुछ हैं वो पूरे दिन स्लाइड में उपर निच होते रहते हैं नमर 13 स्वीपर एंड सेनेटेशन ओवरकर स्वीवर और नालों की साफाई करने बालों की नौकरी बहुत ही खतरनाक होते हैं इन लोग की सालरी 5-6,000 से ज्यादा नहीं होते साथ ही इन लोग को कोई भी उपकरन ही जीजाते जिसके लिए इने अपने हाथों से ही गंदे नालोव सिबार को साफ नबढ़ता है ऐसे काम करने वाले लोग कई खतरनाक बीमारीओं का सिकार हो जाते हैं और बहुत ही जल्द इन लोग की मौत हो जाते हैं दो दूस्तों कैसे लगे हमारे वीडियो कमेंट करके जुरूर मताना Аपा WGBB method play आज चाहते हैं तो हमें कमेंट बता सverbsते हैं son दो आज आज दीम करेंे उसे आज पूंड़Now तो हमारे आढगों सेंस से देखने के लिए when training व्यों कर दो झाल झाल